तो बच्चों क्वेश्चन नंबर इक्कीस करते हैं। रूट सिक्स इंटू में रूट एट बराबर है, बताना है ऑप्शन में। तो सोल्व ऐसे करेंगे, देखो रूट सिक्स को हम लिख सकते हैं, रूट सिक्स के जो फैक्टर होते हैं वो टू थ्री होते हैं, दो ते छः गुणा आठ के फैक्टर होते हैं, दो गुणा में दो गुणा में दो। बच्चों एक बात का ध्यान रखना है, ऐसे वैल्यू जो गुणा में होते हैं दो रूट की वैल्यू, तो पूरे पे रूट हम लगा सकते हैं। तो two multiply three multiply two multiply two multiply two. अब पेयर बनाते देखो, इसका जोड़ा बन रहा है और इस दो का जोड़ा इससे बन रहा है, तो इस इसका एक दो बाहर आ जाएगा, इस जोड़े का एक दो बाहर आ जाएगा, बचा तीन अकेला। तो ये अंदर रूट में ही रहेगा, अंदर घर में ही रहेगा, इसको हम घर मान लो एक तरीके से। इस घर से बाहर निकलने के लिए दो का जोड़ा होना ज़रूरी होता है। तो इसका दो का जोड़ा बन रहा है, दो बाहर आ गया, इस दो का जोड़ा बन रहा है, दो बाहर आ गया, एक आएगी वैल्यू, ठीक है। लेकिन तीन अकेला तो वो बाहर नहीं आ पाएगा, तो रूट अंदर अकेला रहेगा रूट में। तो आंसर इसका चार रूट तीन। तो आंसर देखो चार रूट तीन हमारा ऑप्शन बी है इक्कीस का। अब है बाईस करते हैं, बाईसवां क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन है थ्री रूट टू डिवाइड में three root two minus two root two, हर का परिमेयकरण करने पर हमें प्राप्त हर है। तो निकालना है वैल्यू, देखो आप परिमेयकरण करना है three root two, three root two minus two root two गुणा में three root two plus two root two. मैंने बताया था परिमेयकरण करते हैं तो बीच वाली वैल्यू का बस साइन चेंज करते हैं। ये जो दो है बच्चों, ये वो नहीं है जो आप सोच रहे हो ऐसे करके छोटा सा दो बनाता है, ये पूरी एक वैल्यू है, ठीक है। तो three root two, three root two plus two root two, और नीचे देखो A plus B, A minus B, A plus B, ये वाला फार्मूला लगा रहे हैं, ए प्लस बी और ए माइनस बी का ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगाएंगे। तो थ्री रूट टू का होल स्क्वायर माइनस में टू रूट टू का स्क्वायर। तो बच्चों आप देख सकते हो इसकी मल्टीप्लाई से करूँगा तो हो जाएगा ये तीन दिया नौ, नौ दूनी अठारह, ठीक है। अगर आपको ये जानना है डिटेल में मुझे कमेंट करके बताइए। इसकी मल्टीप्लाई से करेंगे छः और दूनी बारह हो गया, नीचे ये हो जाएगा तीन का स्क्वायर, ये हो जाएगा अठारह, माइनस में ये हो जाएगा आठ, ऊपर बनेगा जोड़ने पे तीस, नीचे बनेगा दस, ये आ गया तीन। तो बच्चों आप देखो ऑप्शन में, ऑप्शन में नहीं है और पीछे आंसर सी दिया हुआ है, तो ये क्वेश्चन में ऑप्शन में गलती है, आंसर हमारा थ्री ही आएगा। ओके, अब ये कैसे किया मैं तुम्हें थोड़ा सा रफली समझा देता हूँ। Three root two multiply rough समझा रहा हूँ। थ्री रूट टू मल्टीप्लाई में थ्री रूट टू की थ्री रूट से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो तीन तिया नौ हो गया और रूट टू रूट टू गुना होता है, मैंने बताया तो ये दो गुना में हो गए, दो बाहर आ गया, नौ दूनी अट्ठारह बन गया। इसी प्रकार जो है हमारा सारे क्वेश्चन ऐसे करने में, ठीक है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, निम्नलिखित में से कौन ए के बराबर है, इन्हें बताना है कि कौन सी वैल्यू ए आती है। तो पहला को देखो, आप देख सकते हो यहाँ पर कि यहाँ इस वाली वैल्यू में ये डिवाइड कर देते दो से, दो पंचे दस, दो तीन छः, माइनस दो दूनी चार, दो तीन छः, इनको हमने डिवाइड कर दिया दो से। इसके आगे कोई वैल्यू सॉल्व नहीं हो रहा, तो इतना ही है आंसर। तो ये तो ए नहीं आया तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। इधर देखिए ज़रा ध्यान से बच्चों, ये बारह जो है ना, ये वो वाला, ये छोटा वाला बारह है, मतलब कहने का मतलब इस प्रकार, इस प्रकार है, ठीक है ये। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ए की power four divide by one by three, और ये बारह भी हमारा डिवाइड में आ जाएगा पूरे पे। तो आप, मैंने बताया था रूट की वैल्यू जो होती है वो बटे में आ जाती है। तो आप देखो इसकी गुना से हो जाएगी तो हो जाएगी बारह तीन छत्तीस, नीचे की गुना नीचे से हो जाती है, इसका मतलब ऐसे होगा ये, इनका मतलब ये है कि गुना में है, तो बारह तीन छत्तीस हो गया, चार ऊपर जाएगा, चार के पहाड़े में छत्तीस नौ पे आता है, तो एक की पावर वन बाई नाइन। तो ये भी हमारा ए आंसर नहीं आया, तो ये भी नहीं है। सी में देखते हैं बच्चों, आप ध्यान से देखो, इसकी पावर तीन है और ये है दो बटे तीन, ठीक है। रूट भी बना ही लेते हैं ताकि समझ आए, अभी ऐसे नहीं समझो दोबारा से, कंफ्यूज हो जाओ नहीं तो। तो ए थ्री है, ठीक है, ये रूट को मैंने बना दिया वन बाई टू, वो बाहर वाले ब्रैकेट को बाहर ही रखो अभी टू बाई थ्री, ठीक है। इसकी गुना ऐसे करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू और वो है बाहर टू बाई थ्री। तो आपको मालूम है थ्री बाई टू मल्टीप्लाई में टू बाई थ्री कट गया आपस में, एक आंसर आ जाएगा, तो ये आंसर है। इसी प्रकार बच्चों ये देखो, यह है गुना में नीचे बेस सेम है तो पावर जो प्लस हो जाती है गुना में, क्योंकि बारह बटे सात गुना में होगा तो पावर प्लस होगी, डिवाइड होगा या भाग होगा तो पावर जो होंगी घातांक जो होंगी घट जाए, घाट घटा होगी। तो बच्चों आप ध्यान से देखो इसको, बारह एक सौ चौवालीस हो गया माइनस में उनचास, बारह सत्तर चौरासी, सोल्व करने पे कुछ वैल्यू आएगी लेकिन ए नहीं आएगा, इसलिए आंसर नहीं होगा ये। अब करके दिखाई देता हूँ, एक सौ चौवालीस में उनचास घटाएंगे तो चौदह में से नौ गए पाँच, नौ में से तेरह में से पाँच, तेरह में से चार गए नौ, नाइन्टी फाइव आ गया और एटी फाइव, ये भी नहीं आ रहा आंसर, ठीक है। तो ऑप्शन इसका जो है सी है, ऑप्शन सी हो जाएगा।
तो बच्चों क्वेश्चन नंबर चौबीस, किन्हीं दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल होता है। तो बच्चों हमेशा याद रखना कि दो अपरिमेय संख्याओं को गुणा करेंगे तो कभी तो परिमेय संख्या आएगी, कभी अपरिमेय संख्या आएगी। एग्जाम्पल देखो, मान लो कि रूट दो को गुणा करता हूँ मैं रूट दो से, तो आपको पता है कि ये ऐसे बन जाएगा दो गुना में दो, तो आंसर हो जाएगा दो। तो ये एक परिमेय संख्या है। अगर रूट दो को मैं गुना करता हूँ रूट तीन से, तो ये जोड़े नहीं बन रहे तो ये बाहर नहीं आएंगे, तो ये छः बन जाएगा हमारा। तो ये एक अपरिमेय संख्या है। इसलिए अपरिमेय संख्या को गुना करने पर, दो अपरिमेय संख्या को गुना गुना करने पर कभी तो परिमेय संख्या आएगी और कभी अपरिमेय संख्या आएगी। अब रूट दो, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, रूट दो और रूट तीन के बीच एक अपरिमेय एक परिमेय संख्या निकालनी है। तो आपको पता है कि रूट दो रूट तीन एक अपरिमेय संख्या, इनके इसके बीच में एक परिमेय संख्या निकालनी है, तो निकाल सकते हैं। देखो बच्चों क्या करना है कि क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, इसमें आपको पता है कि रूट दो की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन, चलता रहता है आगे, लेकिन आप इतनी वैल्यू याद कर लो, शॉर्ट ट्रिक तो यही है कि आप इसकी वैल्यू याद कर लो। और रूट थ्री की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन थ्री। तो बच्चों याद रखो, अगर आपको रूट की वैल्यू सॉल्व करना सीखनी है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उस पर भी वीडियो बनाकर आपको ज़रूर दूंगा। जैसी भी प्रॉब्लम होती है कमेंट करके बताइए, मैं सॉल्व करके दूंगा आपको। तो बच्चों इन दोनों के बीच में देखो कि इसके बीच में अगर आप देखोगे तो क्या आ रहा है, वन पॉइंट फाइव आ रहा है, वन पॉइंट सिक्स आ रहा है, सेवन तो आ ही नहीं सकता क्योंकि इनके बीच की वैल्यू लेनी है। तो आप देखो ऑप्शन में कौन से कौन से हैं, वन पॉइंट फाइव है, वन पॉइंट एट है, एट तो नहीं होगा क्योंकि वो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, इसलिए one point five option C हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये रिक्त स्थान है, ये तो आप खुद कर सकते हो। अगर इनके बारे में आपको जानना है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं बताऊंगा। रिक्त स्थान और असत्य सत्य मैं नहीं बताऊंगा, मैं क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा आपको। ठीक है बच्चों। बच्चों क्वेश्चन नंबर इकतालीस, प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं को पी बाई क्यू के रूप में प्रदर्शित कीजिए, जहां पी और क्यू पूर्णांक है और Q not equal to zero. तो बच्चों आपको पता है कि जो पूर्ण संख्या होती है वो उसको सिंबल डब्ल्यू होता है और वो जीरो से स्टार्ट होती है, जीरो एक दो तीन चार अनगिनत जाती है। तो ये एक दो तीन चार पाँच वैल्यू है, इसको पी बाई क्यू के रूप में लिखना है। तो कैसे लिखेंगे आप देखो, जीरो बटे एक हो जाएगा, एक बटे एक हो जाएगा, दो बटे एक हो जाएगा, तीन बटे एक हो जाएगा, चार बटे एक। तो इनको हमने पी बाई क्यू के रूप में लिख दिया, जहाँ पे Q not equal to zero. तो आप देख सकते हो कोई भी वैल्यू जीरो नहीं है, नीचे क्यू नीचे क्यू होता है हर में। ठीक है, हो गया। क्वेश्चन नंबर देखो आप फोर्टी टू देखो, कह रहा है कि इनको, इन वैल्यूज़ को दशमलव प्रसार में ज्ञात कीजिए। तो दशमलव प्रसार आप देखिए, मैंने क्वेश्चन लिख लिया यहाँ पर, सत्रह बटे आठ को सॉल्व करेंगे ऐसे भाग करके, तो दो पॉइंट एक दो पाँच आएगा।
दो पॉइंट एक दो पाँच। तीन बटे पंद्रह को अगर हम भाग करेंगे ऐसे तो देखो ये पूरा पूरा भाग हो रहा है तो ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू। दो बटे सात को भाग करेंगे तो बच्चों आप देख सकते हो दो बटे को सात को भाग करने पूरे पे यह वैल्यू आ रही है। लास्ट में दो दोबारा आ गया तो मैंने रिपीट नहीं किया इसको, ठीक है, रिपीट नहीं किया। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसकी वैल्यू जो हो गई हमारी क्या हो गई, इसकी वैल्यू हो गई हमारी zero point two eight five seven one four. ऊपर बार लगाने का मतलब ये वैल्यू रिपीट रिपीट होती रहेगी, क्योंकि देखो दो आ गया फिर से यही कहानी शुरू हो जाएगी, फिर से दोबारा फिर चलता रहेगा ये। तो इसलिए बार लगाने का मतलब ये कहानी चलती रहेगी, शुरू चलता रहेगा, कभी ख़त्म नहीं होगा। पचास बटे तीन को भाग करेंगे तो देखो बच्चों ये वैल्यू आ रही है यहाँ पे sixteen point six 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 चलता रहेगा ये, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं सिक्सटीन पॉइंट सिक्स की बार, ठीक है बच्चों। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं हम फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री में बच्चों क्वेश्चन नंबर क्या है, आप ध्यान से देखोगे तो ये है दो बटे नौ और तथा तीन बटे सात के बीच में चार परिमेय संख्या निकालनी है। तो निकाल लेते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर है फोर्टी थ्री। तो आप देखो दो बटे नौ और तीन बटे सात, तो आप ध्यान से देखो इनके पहले जब भी हमें परिमेय संख्या निकालनी हो कि दो व्यक्ति दो संख्याओं के बीच में, तो सबसे पहले उनके हर को बराबर करते हैं। यहाँ पे नौ है, यहाँ पे सात है, तो एक दूसरे के हर, हर से गुना कर देते हैं ऊपर नीचे। इसका हर सात है तो इसको सात से गुना कर दो ऊपर नीचे, सात दूनी चौदह, सात तीन तिरसठ। इसको भी नौ से गुना कर देंगे क्योंकि ऊपर वाले में नौ था इसलिए नीचे नौ, इस वाली वैल्यू में नौ से गुना करेंगे तो नौ तीन सत्ताईस और ये होगा तिरसठ। ये ऐसा करने का मतलब ये होता है क्योंकि देखो इनके वैल्यू जो है अब दोनों का हर जो है सेम हो गया, ठीक है, हर जो इनके सेम हो गए, तो अब हमें दिक्कत नहीं है। इसलिए हम करते हैं कि इस वाले के साथ को इससे पूरे से ऊपर नीचे गुना करेगा, इसके नौ को इस वाली वैल्यू के ऊपर नीचे गुना कर देते हो, हर इनके सेम हो गए। यही कारण था कि तिरसठ सेम हो जाएगा। देखो सात नहीं तिरसठ दोनों में नीचे सेम सेम वैल्यू हो गई, यही कारण था। अब इसमें चार वैल्यू निकालनी है, चार संख्या जो इनके बीच की हो, तो आप देख सकते हो चौदह और सत्ताईस के बीच में क्या हो सकता है, पंद्रह बटे तिरसठ, सोलह बटे तिरसठ, सत्रह बटे तिरसठ। तो आप छब्बीस तक, क्योंकि सत्ताईस छब्बीस तक ले सकते हो, कोई भी वैल्यू ले सकते हो इनके बीच की, तो ये चार वैल्यू हो गई, ठीक है।